नमस्कार दोस्तों, मैं हूं manoj rai। आज हम बात करेंगे खजूर के फ़ायदे। खजूर को हम दूध में डालकर पीने से हमें क्या-क्या लाभ मिलते हैं, ये कौन-कौन सी बीमारियां दूर करता है, तो इसके बारे में संपूर्ण जानकारी लेंगे। और खजूर के फ़ायदे। सूखे मेवों में अनेक antioxidant, protein, iron, calcium, magnesium और जिंक जैसे पोषक तत्व और खनिज पाए जाते हैं, लेकिन इन्हें दूध में डालकर पीने के बहुत फ़ायदे बढ़ जाते हैं। ऐसा ही एक सूखा meva है खजूर, जिसे दूध के साथ पीने से शरीर को बहुत लाभ मिलता है। इसमें fibre, carbs, calcium, protein, vitamin A, vitamin C, vitamin E, zinc, phosphorus, potassium, copper और आयरन भी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। प्राचीन कहावतों में बुंदेलखंड में एक कहावत बहुत चलती है, मांस खाए मांस बढ़े, घी खाए खोपड़ी और दूध पी के चल पड़ी सौ बरस की डोकरी। अर्थात मांस खाने से मांस बढ़ता है और घी खाने से खोपड़ी बढ़ती है, माना सिर बढ़ता है। और दूध पीकर, दूध में इतने पौष्टिक गुण होते हैं, दूध पीकर सौ बरस की बुढ़िया भी चलने लगती है, चल जाती है। और यह तो आप जानते ही हैं दूध का प्रभाव शरीर को कितना फ़ायदा पहुंचाता है। एक तो दूध, दूसरा खजूर, यह कॉम्बिनेशन इनके गुणों को कई गुना बढ़ा देता है। दूध में खजूर डालकर पीने से इसके फ़ायदे। दूध और खजूर का एक साथ सेवन करने के लिए तीन चार खजूर को रात भर दूध में भिगो कर रख दें। अगली सुबह खजूर निकालकर खा लें और दूध पी लें, या उन गुठली निकालकर उनको एक साथ भी हम पी सकते हैं। हड्डियों के लिए फ़ायदेमंद है। दूध कैल्शियम से भरपूर होता है और कैल्शियम हमारी हड्डियों के लिए बहुत आवश्यक होता है। इसमें खजूर मिलाने पर कैल्शियम के साथ ही शरीर को सेलेनियम, मैग्नीशियम और कॉपर भी मिलता है, जो हड्डियों के लिए बहुत उपयोगी है। इससे हड्डियों को मजबूती मिलती है और हड्डियों की कमजोरी और इसमें दर्द नहीं होता। आयरन की कमी दूर होती है। खजूर वाले दूध के सेवन से शरीर में हुई आयरन की कमी पूरी हो जाती है। जब शरीर में आयरन की कमी होती है तो शरीर में खून की कमी साफ दिखती है। थकावट, कमजोरी जैसे लक्षण दिखाई देने लगते हैं। इस दूध और खजूर को पीने से यह दिक्कत नहीं आएगी, आपको थकावट और कमजोरी महसूस नहीं होगी। स्किन के लिए भी भैया बहुत फायदेमंद है। खजूर में एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन सी भरपूर मात्रा में होते हैं। इसे दूध में भिगोकर खाने पर और इस दूध को पीने पर त्वचा पर भी इसका असर दिखने लगता है। इस, हमारी त्वचा चमक आ जाती है, स्किन से एक्ने कम होता है और एजिंग साइंस हल्के होने में मदद मिलती है। पाचन तंत्र भी दुरुस्त रहता है। फाइबर से भरपूर यह रहता है, यह कब्ज को भी दूर करता है। दिमाग के लिए बहुत बहुत फायदेमंद है। खजूर वाला दूध दिमाग के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। इसमें विटामिन बी सिक्स की अच्छी मात्रा पाई जाती है, जो पूरे दिमाग की सेहत दुरुस्त करता है और यह याददाश्त को बढ़ाने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। वजन बढ़ाने में मदद करता है। अगर आप दुर्बल हैं, कमज़ोर हैं तो आपको खजूर वाला दूध अवश्य पीना चाहिए। दूध में भीगे खजूर वजन बढ़ाते हैं, मसल्स को मजबूती प्रदान करते हैं और आपको फिट रखते हैं। इसकी कुछ सावधानियां भी हैं कि उन्हें नहीं खाना चाहिए। तो अधिक मात्रा में खजूर का सेवन हमें नहीं करना चाहिए। हम चार पांच खजूर से ज़्यादा खजूर ना खाएं। इससे यदि आप ज़्यादा मात्रा में सेवन करते हैं तो दस्त एवं गैस की समस्या हो सकती है। यदि आप मोटे हैं तो आप कम मात्रा में ही खाएं और एक्सरसाइज करते रहें तो कोई परेशानी नहीं होगी, यानी आप मोटे और ज़्यादा नहीं होंगे। और यदि आप दुर्बल हैं तो आपको इसे अवश्य खाना चाहिए। और यदि आप शुगर पेशेंट हैं तो आपको खजूर का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे ब्लड में शुगर की मात्रा बढ़ जाती है। तो इसका ध्यान रखें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले विडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।